सर बिल्कुल कुछ करने के मूड में नहीं है Dow Futures, बिल्कुल ऐसे ही एक्शन कल दोपहर को भी हम देख रहे थे, एक बहुत ही सीमित दायरे में कारोबार था, फिर ऑफकोर्स एंड ऑफ trade पौने तीन सौ अंकों की तेजी आई, बट आज इन्फ्लेशन डेटा से पहले Dow Futures नैस्डैक फ्यूचर्स कुछ नहीं कर रहे हैं। यूरोप में आधे से पौन परसेंट की तेजी है, एशिया में मिला जुला कारोबार था, कुछ एक्शन वहां पर नहीं हुआ। आ, कच्चा तेल कल की बढ़त के बाद दायरे में है और रुपया तीन दिन की तेजी के बाद हल्की नरमी दिखा रहा है, बट कुछ बड़ा एक्शन वहां पर भी नहीं है। तो ठीक ठाक ग्लोबल संकेत है सर, हमारे बाजार में निचले स्तरों से थोड़ी रिकवरी इस समय दिखाने के मूड में दिख रहे हैं, क्या करना है?
दीप, कोई बहुत ताकत वाला मामला तो है नहीं, थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग आ जाए और बड़ी इवेंट के पहले जिन लोगों ने शॉर्ट किया उनको लगता है कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर आ गया तो यहाँ काट लेना चाहिए, उनकी हल्की फुल्की खरीदारी आ जाए उतना ही है, बस उससे ज्यादा कुछ नहीं।
जी। हम्म। हम्म।
और इस रिकवरी में कितना ऊपर जा सकते हैं, पहली रुकावट ही आपकी बहुत नजदीक दिख रही है जहां पर आप अभी हैं, सत्रह आठ सौ पचास, सत्रह नौ सौ, सत्रह आठ सौ पचास के कॉल पर सोलह, सोलह मतलब एक करोड़ शेयर है और सत्रह हजार नौ सौ के कॉल पर दो करोड़ चार लाख शेयर, यानी कि इस पचास पॉइंट की रेंज में ही तीन करोड़ कॉल राइटर्स आपके खड़े हैं।
हम्म।
तो सत्रह नौ सौ के ऊपर जाना मुश्किल होगा, बड़ा पसीना आएगा।
हम्म।
उसके लिए चाहिए कि आपको Dow Futures पचास पचहत्तर सौ पॉइंट ऊपर हो जाए। सिर्फ शॉर्ट कवरिंग से सत्रह नौ सौ पार करना मुश्किल होगा। हाँ, सत्रह नौ सौ तक आप जा सकते हैं, ये कर सकते हैं, ये पॉसिबल है। सपोर्ट जो बड़ा स्ट्रॉन्ग है वो सत्रह हजार सात सौ का है, सवा करोड़ शेयर वहां पर है पुट पर, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। इसके बीच में सत्रह हजार आठ सौ एक हल्का फुल्का सपोर्ट है। तो अब से लेकर तीन बजे तक सत्रह आठ सौ, सत्रह आठ सौ पचास ये आपकी रेंज है।
ओके।
सत्रह आठ सौ पचास के पार निकल के टिके तो पचास पॉइंट की जगह बनेगी। सत्रह आठ सौ के नीचे तीन बजे के पहले फिर से चले गए तो सत्रह सात सौ पचास तक आप नीचे आ सकते हैं, सात सौ पच्चीस तक आ सकते हैं। ये है डेटा में फिलहाल यही दिख रहा है, इसके बियॉन्ड नहीं दिख रहा है। इसके बियॉन्ड अगर कोई बड़ा एक्शन होगा तो एक्सपायरी के मूव का होगा।
हम्म।
बाकी डेटा के लिहाज से बैलेंस्ड है। सत्रह नौ सौ के ऊपर जाने की हड़बड़ी जल्दबाजी नहीं है। सत्रह आठ सौ के नीचे भी बहुत ज्यादा फिसलने का मन नहीं है, ये आपको डेटा में दिख रहा है। अब आइए Bank Nifty, बयालीस हजार के आसपास है आप। बयालीस हजार के पुट पर सैंतीस लाख शेयर है, लेकिन कॉल्स में इकहत्तर लाख शेयर है <clears throat> और यही थोड़ी बाधा वाली बात है। बयालीस हजार पर कॉल राइटर काफी तगड़ा खड़ा है। इनफैक्ट बयालीस हजार के बाद बयालीस एक सौ से बयालीस तीन सौ की रेंज में भी भारी भरकम कॉल राइटिंग होकर रखी है। सो तीन बजे के पहले आपको बयालीस हजार को पार करके टिकना, बने रहना जरूरी है।
बने रहना है।
ऐसा नहीं टच एंड गो नहीं, टिकना है, ये ध्यान में रखना है।
हम्म। हम्म।
टिकना बहुत जरूरी है। मतलब आप वो मतलब समझे ना कि कहीं झाँक पहुंच गए वो ठीक है, लेकिन टिके रहे क्या?
हम्म।
तो टिकना जरूरी है बयालीस हजार के ऊपर, नहीं तो नीचे में इकतालीस आठ सौ के आसपास सपोर्ट है। तो इकतालीस आठ सौ बयालीस हजार अभी रेंज दिख रही है। तीन बजे तक बयालीस हजार के ऊपर निकले तो कहीं कहीं बयालीस हजार एक सौ से बयालीस हजार तीन सौ की रेंज में जाकर वहां पर आपकी तेजी खत्म होगी।
हम्म।
सत्रह आठ सौ पचास के ऊपर टिके तो सत्रह नौ सौ तक जा सकते हैं। फिलहाल इससे ज्यादा तो डेटा दिख नहीं रहे। अब इससे ज्यादा में दो ही चीजें हो सकती है, या तो Dow Futures एकदम शार्प मूव कर जाए ऊपर और उसके बाद जनरली क्या होता है, ये अभी अमेरिका में लोगों के उठने का टाइम हो गया है, गुड मॉर्निंग वाला, है ना, और उस समय अब हाँ है ना, अब हाँ वो आया।
हम्म। हाँ। <laughs> आता है, कल भी यही बात है।
उनके चार बजे।
अभी थोड़ी देर में। हाँ दो ढाई बजे अभी मतलब है ना जो ब्रह्म मुहूर्त में उठने वाले जो लोग हैं वहाँ पर। <laughs> सच्ची में है। <laughs> तो मतलब हाँ होते ही अरे भाई हर जगह होते हैं कहीं ज़्यादा होते हैं कहीं कम होते हैं।
वहाँ पे भी ऐसे।
हाँ। हमारे यहाँ ज़्यादा होते हैं हमारे यहाँ अर्ली मॉर्निंग राइजर्स ज़्यादा है उधर लेट नाइट सोने वाले ज़्यादा होंगे। हाँ। हमें क्या पता होते तो होंगे ही। तो जो जल्दी उठने वाले हैं वो और वो जो Dow Futures में trade करने वाले उनका समय अभी आने वाला है थोड़ी देर में। तो थोड़ा एक्शन ऊपर नीचे का शुरू होगा। तो Dow Futures पर नजर रखते हुए डिसाइड करें बट हाँ आखिरी घंटे में हल्की फुल्की शॉर्ट कवरिंग बन सकती है लेकिन फिलहाल बहुत तेजी बने ऐसे डेटा दिख नहीं रहे दिख नहीं रहे।
नहीं दिख रहे ना। बिल्कुल सर, ठीक है। तो बड़ी तेजी नहीं बट एटलीस्ट हल्की फुल्की शॉर्ट कर।
हाँ एक पॉइंट और ऐड करना चाहता था दीप सॉरी पिछले छह सेशन से बयालीस हजार के नीचे bank Nifty बंद नहीं हो रहा।
हाँ सर, जी जी, यस, अभी भी बयालीस सर एग्जैक्ट है,
कोशिश अभी भी है तो ये इंपॉर्टेंट है। Nifty तो देखो खराब है ही, इसमें कोई डाउट ही नहीं, रोज ही खराब है।
हो गया,
Bank Nifty अगर बयालीस हजार होल्ड कर पाए क्लोजिंग में तो रिलीफ है।
डन सर। तो चलिए, ये है राय इस समय मार्केट पर हल्की फुल्की रिकवरी आ सकती।